हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका। मैं बनाने जा रही हूँ Shalgam ki Sabji. ये 200 ग्राम शलगम है जिसको हमने छिलका उतार कर छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिया है। ये मौसमी सब्ज़ी है। इसको हम मटर के साथ मिक्स करके बनाएंगे तो ये ज़्यादा अच्छी बनेगी। ये है मटर, कटी हुई प्याज, दो तीन हरी मिर्च, कटा हुआ टमाटर, धनिया पत्ती, कुटी हुई अदरक और लहसुन। आप इसकी जगह पे पेस्ट भी ले सकते हैं। यह है जीरा, तेज़ पत्ता, सभी मिक्स मसाले, हल्दी पाउडर, धनिया, गरम मसाला, लाल मिर्च और अमचूर पाउडर। कढ़ाई में डालेंगे तेल। तेल के गरम हो जाने के बाद डालेंगे शलगम। अब हम इसको आधा फ्राई कर लेंगे। हमें पूरा फ्राई नहीं करना है। इसको फ्राई करने में सिर्फ दो मिनट लगेंगे और फ्राई करके बनाने पर यह सब्ज़ी बहुत ही स्वादिष्ट बनती है, लेकिन जो कम तेल खाते हैं वो इसे फ्राई ना करें। अब बचे हुए तेल में डालेंगे जीरा, तेज़ पत्ता, कटी हुई प्याज, हरा मिर्च। इन दोनों चीज़ों को कलर चेंज होने तक भून लेंगे। एक बार इस तरीके से बनाकर देखिए, सबको बहुत पसंद आएगी। ये सब्ज़ी हेल्दी होने के साथ ही साथ बहुत टेस्टी बनती है। ये कलर चेंज हो चुका है। अब डालेंगे कुटी हुई अदरक और लहसुन और इसको भी भून लेंगे। ये हमारा मसाला अच्छे से भून चुका है। अब डालेंगे सूखे सभी मस, मिक्स मसाले और इसको भी भून लेंगे। इस सब्ज़ी को बनाने में बहुत कम समय लगता है और ये बहुत जल्दी पक जाती है। मसाला भुन चुका है। अब डालेंगे कटा हुआ टमाटर, मिक्स करेंगे और साथ ही डाल देंगे नमक, जिससे टमाटर जल्दी से गल जाए। कई लोग वीडियो को देख लेते हैं और चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हैं। प्लीज़ ऐसा ना करें, वीडियो देखें, लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। अब डालेंगे मटर, मिक्स करेंगे। और अगर आपको रसेदार खानी है तो आप यहाँ पे पानी डाल सकते हैं, लेकिन हमें सूखा बनाना है इसलिए हम इसको ढककर दो मिनट तक पकाएंगे। दो मिनट हो चुका है। अब इसमें डालेंगे तली हुई शलगम।
अच्छे से मिक्स करेंगे। सर्दियों के मौसम में इस सब्ज़ी को एक बार बनाकर ज़रूर खाना चाहिए। ये हेल्दी होने के साथ साथ बहुत टेस्टी भी होती है। कई लोग इसका सैलड भी खाते हैं, लेकिन सैलड के रूप में मुझे ये बिल्कुल भी पसंद नहीं है। यहाँ आप देख सकते हैं सब्ज़ी हमारी बन चुकी है। दिखने में ही बेहद लजीज लग रही है। अब डालेंगे कटी हुई धनिया की पत्ती। ज़्यादातर लोग Shalgam ki Sabji खाना पसंद नहीं करते, लेकिन अगर आप इस तरीके से बनाएंगे तो सब कोई खाएगा और तारीफ़ भी करेगा। अब हम इसको सर्व कर लेते हैं। पराठे के साथ Shalgam ki Sabji का कॉम्बिनेशन बहुत ज़बरदस्त है। आशा करती हूँ वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, नीचे दी गई घंटी को भी दबा दें, जिससे मेरी आने वाली सभी वीडियो आप आसानी से देख पाएँ। Thank you, thanks for watching, bye bye.